तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं, आपको पता होगा दोस्तों, कल से, कल पाँच तारीख से व्हाट्सएप पे जब ओपन कर रहे हैं तो वहाँ पर एक नोटिफिकेशन आ रहा है और एक एग्रीमेंट आ रहा है, एक टर्म एंड कंडीशन के लिए एक्सेप्ट करने के लिए आ रहा है और नॉट नाउ करने के लिए आपको पता होगा ये लेटेस्ट अपडेट में नया चेंजेस आए हैं। तो दोस्तों ये अपडेट आपको दिख रहा होगा, ये मैंने स्क्रीनशॉट लगा के रखा है। ये अगर आपके पास अभी तक नहीं आया तो आपके पास भी आ जाएगा, क्योंकि रैंडम यूज़र के लिए आना चालू हो चुका है। किसी को कल आया है, किसी को आज आया है, किसी को आने लगा है। ये आठ आठ फरवरी 2021 तक ये सबको, सबके पास आ जाएगा और सबको एक्सेप्ट करना मैंडेटरी हो जाएगा। इसमें साफ साफ यही लिखा हुआ है, व्हाट्सअप ने अभी टर्म एंड कंडीशन को या पॉलिसी को चेंजेस करे हैं तो आप वो पॉलिसी को एक्सेप्ट करना है। एग्री करने के लिए आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है। इसमें साफ साफ लिखा है WhatsApp service and how to process your data. WhatsApp आपके सर्विसेज और आपके डेटा को कहीं भी यूज़ कर सकता है एंड बिजनेस पर्पज़ के लिए कहीं भी आपके डेटा को कहीं शेयर कर सकता है। आप देख सकते हैं इसमें साफ साफ लिखा हुआ है। और हमारे जो पार्टनर है फेसबुक के साथ पार्टनरशिप करके तो आपका डेटा वहाँ पर भी शेयर कर सकता है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर लिखा हुआ है। और आप नीचे की तरफ देखेंगे यहाँ पर नॉट नाउ का जो ऑप्शन मिल रहा है और आपको साइड में एग्री का ऑप्शन मिल रहा है। अभी तो आपको नॉट नाउ का ऑप्शन मिल रहा है, बट 8 फरवरी 2021 के बाद यहाँ नॉट नाउ का ऑप्शन हट जाएगा। आपको एग्री ही करना रहेगा क्योंकि ये कंपलसरी हो जाएगा। विदाउट एग्री इसको कोई भी एक्सेस नहीं कर पाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ नीचे कंडीशन में यहाँ पर लिखा हुआ है कि एग्री करने के बाद अगर आप एग्री नहीं करते तो विच टेक इफेक्ट ऑन 8 फरवरी 2021 तक तो आप चला सकते हैं। अगर आप नोट नाउ कर देंगे, उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे तब तक चला सकते हैं, बट उसके बाद या तो आपको अपना अकाउंट डिलीट करना होगा, नहीं तो अगर आपको यहाँ पर चलाना है तो आपको सिर्फ उसको एक्सेस देना ही पड़ेगा, तो ही आप उसको एग्री करनी पड़ेगी उसकी टर्म एंड कंडीशन को, तो ही आप उसको यूज़ कर पाएंगे। तो ये नई टर्म एंड कंडीशन व्हाट्सअप की आना चालू हो गई है। तो इसको और आगे जानने के लिए दोस्तों मैंने इसकी प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करा तो वहाँ गया, तो वहाँ पर आपको देखेंगे, मैं यहाँ पर स्क्रीनशॉट लगा के आपको दिखा दे रहा हूँ। वहाँ पर जाएंगे तो बहुत सारे वहाँ पर पॉलिसी में आपको देखेंगे बहुत सारी पॉलिसी हैं या बहुत सारे उसके अंदर पॉइंट्स लिखे गए हैं। तो ये साथ में तो हमने आपको वीडियो चल के बता रहा हूँ, ये वीडियो चलती रहेगी तो आपको यहाँ पर दिखता भी रहेगा। तो मैं यहाँ से वीडियो रिकॉर्डिंग चालू कर देता हूँ, तो वही की वही वहाँ पर आपको प्ले होके दिख जाएगी। तो यहाँ पर आप जाएंगे व्हाट्सअप पॉलिसी अपडेटेड में, जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर जो 4 तारीख को अपडेट हुई है, 4 जनवरी को, इसमें साफ साफ यहाँ पहले पॉइंट लिखे गए हैं। नीचे सबसे पहले लिखा गया है इन्फॉर्मेशन वी कलेक्ट, इन्फॉर्मेशन जो हम आपसे कलेक्ट करेंगे। नीचे की तरफ आएंगे तो वहाँ पॉइंट दिए गए हैं, योर अकाउंट इन्फॉर्मेशन, हम आपके सारे अकाउंट इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लेंगे, मोबाइल नंबर, आपकी डीपी या आपका स्टेटस जो भी आप करेंगे, हम आपकी सारी डिटेल यहाँ पर कलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जो आपके मैसेज हैं, आप मैसेज सेंड कर रहे हैं, वो भी हम कलेक्ट करके रखेंगे। होता क्या है, कभी कभार आपने किसी को मैसेज सेंड करा और मैसेज वहाँ पर डिलीवर्ड नहीं होता है, या मोबाइल उनका जो भी हो डिलीवर्ड नहीं होता, तो वो 30 दिन तक ही अपने डेटा पे स्टोर कर रखेंगे। अगर वो 30 दिन बाद भी अगर वो खोलेंगे तो उनके पास वो डिलीवर्ड हो जाएगा मैसेज। तो ये भी ये करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है आपके मैसेज को भी रीड करेंगे और आपके जो डेटा अगर आप फॉरवर्ड कर रहे हैं, मीडिया फाइल कुछ भी चीज़ें कर रहे हैं, मीडिया फाइल वो भी पूरी हमारे पास सर्वर में सेव रखी जाएगी और हम यूज़ कर सकते हैं। कोई भी अगर हमें कोई काम होता है तो हम उसका यूज़ कर सकते हैं। तो इस सब कंडीशन में ये लिखा गया है। उसकी तरफ नीचे की तरफ आएंगे ये और कनेक्शन जो भी आपके कॉन्टैक्ट हैं हम उनको भी वहाँ से उठाएंगे, हम वहाँ पर वो कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, अपने सर्वर में सेव करेंगे, वो भी डेटा हम कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी टर्म एंड कंडीशन दी गई हैं। अब नीचे आगे तक जाएंगे तो बहुत सारी टर्म एंड कंडीशन मिल जाएगी। एक चीज़ और कुछ लोग कह रहे थे कि व्हाट्सअप आने वाले टाइम पे एडवर्टाइजमेंट चालू कर देगा कि अपने व्हाट्सअप पे एडवर्टाइजमेंट आएंगी। अभी ये उन्होंने क्लियर कर दिया। अगर आप आएंगे यहाँ थर्ड पॉइंट, थर्ड पार्टी वाले पॉइंट ऐप में पॉइंट पे, तो आपको यहाँ नीचे मिल जाएगा कि हमने अभी ये वाले पॉइंट को अभी एक्सेस नहीं करा है, अभी चालू नहीं करा है। ये नीचे की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ लिखा गया है हमने इस चीज़ को अभी अप्लाई नहीं करा है, तो अभी आपको एडवर्टाइजमेंट देखने को नहीं मिलने वाली है। और अगर आपको ये पॉलिसी पूरी पढ़नी है तो इसके लिए आपको जाना होगा व्हाट्सअप डॉट कॉम पर, जो आपको सबसे ऊपर लिख रहा होगा, वहाँ जाएंगे तो आपको नीचे privacy policy update का आपको मिल जाएगा, आपको उस पर क्लिक करना है, वहाँ जाके आप प्राइवेसी पॉलिसी पूरी पढ़ सकते हैं। बाकी जो कि मेन मेन पॉइंट थे मैंने आपको बता दिए दोस्तों। मुझे उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया Subscribe करना ना भूलें। तो थैंक यू दोस्तों। और एक बात और याद रखिए दोस्तों, ये आपको एक्सेप्ट करना ही होगा। अगर आपको व्हाट्सअप चलाना है तो 8 फरवरी से पहले पहले आपको उसको एक्सेप्ट करना होगा। अगर आप नहीं करते तो उसके बाद देखिए क्या हो सकता है, आपका अकाउंट डिलीट भी हो सकता है और आपकी इन्फॉर्मेशन पूरी चैट डिलीट हो सकती है। तो थैंक यू.